दुनिया का एकमात्र पक्षी मंदिर गुजरात में है। कहा जाता है कि यहाँ पहले गधेश्वर नगर हुआ करता था, जहाँ कुल 125 मंदिर थे। उसमें से सात मंदिर अब अपने अस्तित्व को बचाने के लिए जूझ रहे हैं। पशु पक्षियों के साथ मनुष्य का एक अलग ही अटूट रिश्ता रहा है। इतना ही नहीं, हिंदुस्तान में पशु पक्षियों को देवी देवताओं के वाहन के रूप में भी स्थान मिला है और उन्हें पूजा भी जाता है। पशु पक्षी के लिए जो प्यार है उसका ही एक प्रतीक हैगुजरात के साबरकांठा जिला के हिम्मतनगर से 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित एक मंदिर। यह मंदिर हमारे पूर्वजों की कलात्मकता और पशु पक्षियों के प्रति उनके प्रेम को दर्शाता है। ये देश का एकमात्र ऐसा मंदिर है जहां हमारे पूर्वजों द्वारा पशु पक्षियों की पूजा की जाती थी। ये मंदिर इतना खास है कि उस समय ब्रिटिश सरकार ने भी मंदिर का संज्ञान लिया था। 1960 में जब गुजरात महाराष्ट्र से अलग हुआ, उस वक्त के गैजेट में भी इस मंदिर का उल्लेख देखने मिलता है। यहाँ के सभी मंदिर कला, नक्काशी और वास्तुकला के उत्कृष्ट उदाहरण हैं। हाल फिलहाल इस मंदिर में कोई प्रतिमा स्थापित नहीं है, लेकिन मंदिर के अंदर प्रवेश करते ही दीवारों पर बनी पशु पक्षियों के चित्र देखने मिलते हैं, जिससे प्रतीत होता है कि यहाँ भगवान विष्णु के साथ पक्षियों को भी पूजा जाता था। इस मंदिर की खासियत ये भी है कि इसके निर्माण में चूना या किसी अन्य चीज का इस्तेमाल नहीं किया गया, बल्कि सिर्फ पत्थरों के उपयोग से मंदिर का निर्माण किया गया है।
જંગલમાં જો મંદિર જ ના દેખાતું હોય તો પબ્લિક કઈ રીતના જાય? એટલે જો રસ્તાની વ્યવસ્થા ખાસ હોય ને તો પબ્લિકને તકલીફ ના પડે.
વિદેશી આવે છે એને શું તકલીફ પડે છે?
અને વિદેશીઓને ખાસ કે વિદેશી એક તો અજાણ્યા માણસ હોય, એને રસ્તો તો પહેલાં મળે ના, રસ્તો હોય તો રસ્તો મળે ને. આમ જે જૂના રસ્તા છે, પુરાણા રસ્તા, નારીઓ છે, એવું છે, એટલે એ લોકોનું મંદિર બધું બહુ મુશ્કેલ પડે. તો એ લોકોને ખબર પડે કે ભાઈ આ જગ્યાએ મંદિર છે, આવું છે, આવું છે, બરોબર. એટલે પહેલાં તો મેન મુદ્દો રસ્તાનો, કે જો અમારા રસ્તાની વ્યવસ્થા થઈ જાય તો એના લીધે ગામની પબ્લિક એક વખત ઉદ્ધાર થાય, રોજગારી મળી રહે. અને મંદિરોનું એક વખત આજે દુનિયાના મંદિરો જુઓ કે એનો કેટલો વિકાસ છે, અને આ મંદિરોનો એક વખત વિકાસ થાય તો પબ્લિકને ફાયદો થાય, રોજગારી મળી રહે અને આવવા જવાવાળા પ્રવાસીઓને કોઈ તકલીફ ના પડે.
यहाँ तालाब का निर्माण भी इस तरह किया गया है कि यहाँ 900 से ज्यादा लोग इकट्ठे रह सकते हैं। इसके अलावा यहाँ लाड़ेची माँ की भी खूब मान्यता है। माना जाता है कि यहाँ मांगी गई मनोकामना जरूर पूर्ण होती है, चाहे वो संतान प्राप्ति की कामना हो या कोई बाधा ली हो। shiv mandir होने से यहाँ शिवरात्रि और श्रावण मास में भक्तों की भीड़ उमड़ती है, लेकिन यहाँ आने के लिए लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। यहाँ के रास्ते उबड़-खाबड़ हैं। इसके अलावा रात के समय बिजली नहीं होने से भी लोगों को परेशानी होती है। सड़क की भी खस्ताहाल स्थिति होने से स्थानीय और बाहर से आने वाले श्रद्धालुओं को दिक्कतें होती है, जिसके चलते यहाँ जल्द सड़क बनाए जाने की मांग की जा रही है।
વર્ષો પહેલાં અહીંયા પૂજા થતી હતી, આજે ખંડેર અવસ્થામાં છે. અહીંયા આનો જે વિકાસ થાય એના માટે ગામ લોકોની માગણી છે અને એના કારણે જે ગામ લોકોને રોજગારી પણ મળે એવી છે. પ્લસ કે બીજા બહારથી વિદેશથી જે આવતો એમને અહીંયા આવવામાં પણ બહુ તકલીફ પડતી હોય છે અને અહીંયા પૂજા વિધિ બાધાઓ ઉતરતી હતી. આજે ખંડેરની અવસ્થાની અંદર એ બધું બંધ થઈ ગયેલું છે.
हमारे देश में इस तरह की कलाकृति इमारतों की कमी नहीं। ऐसी कई इमारतें हैं जो हमें विरासत में मिली हैं, लेकिन रख रखाव के अभाव में ऐसी कई इमारतें खंडर होती जा रही हैं। ऐसी ही एक इमारत है साबरकांठा का ये मंदिर। यदि इस जगह सरकार द्वारा उचित मरम्मत कराई जाए तो निश्चित ही ये जगह पूरे गुजरात में जानी जाएगी।